कैसा पर्दा किये बठे हो औरे जालिम कहां रहते हो कैसा पर्दा किये बठे हो वीदार को हुआ अरसा अर देखना मैं तरसा कब मेरे तुम कहलाओगे अब तो सावन भी बरसा उजाला इधर देख कही उन लड़कों के इलावा कोई और बात तो नहीं है न बेटा जो कुछ हो चुकर इसे बड़ा दुखर क्या हो सकता है आई टोटली डिसग्री डाट पर मिनाज अंकल से तनी बड़ी रखा मैं आपको लेने भी नहीं दूगा देख रजा तू सिर्फ वारिय तक मैदूद रहे यह इस तरह अकेले तुम इतना बड़ा दुख कब तक सहती रहोगी यकीन करो जाला अगर मैं तुम्हाई जगा होती ना उस इंगेजमेंट पर तो वो इज़त करती ना सबकी याद रखते हैं ना भी चंगेजी कौन-कौन से सुसाइटी देखी तू ले हैं भाई यहां के तमाम सुसाइटियों में ढूंग लिया हुसा काशिव का कहीं पता नहीं चला कैसा परदा कि ये बठे हो बस बहन, सिलाई की तरफ से तुम बिलकुल बेफिकर रहो तुम्हे कोई शिकायत का मौका ने मिलेगा ना मिले तो अच्छा है देखो बहन, साफ बात ही है के हम दरजनों से कपड़े सिल्वाने के आदी तो हैं सच कहूं तो मूं को नहीं लगते हैं वो तो तुमने इतना कहा तो तुम्हारी परेशानी देखके चली आई तुम्हारा भरुसा खराब नहीं करूंगी, बहुत अच्छे कपड़े सीके दूंगी वो अगर पैसे जरा पहले मिल जाते हैं जर्वास नहीं मागना, पैसे नहीं दूंगी मैं अगर तुम सलाही अच्छी करोगी तो फिर पैसे देने का सोचूंगी वो दरसल मेरी जरूरत ऐसी है कि मुझे फौरी पैसे चाहिए हाँ, एक काम कर सकती हूँ मैं अगर तुम कर शाम तक मेरे सारे कपड़े किसी बगर नुक्स कसीदो तो हाथ के हाथ पैसे दे ठीक है, तुम बिलकुल बेफिकर हो जाओ कर शाम को पांच बजे आ जाना, मैं कपड़े तयार रखोंगी सीकर ठीक है, अलाँ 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 अमने आपने सिलाई करना क्यों शुरू करती है मेरा अपसे कहा थाना, मैं खुच जॉब रोनों की एक्जाम्स के बाद अग्ये काम क्यों करती है उजाला बिजली और गैस का बिल पिछले दो महीने से नहीं भरा हमने इस दफा तो वो काटी देंगे और घर में राशन भी तकरीबन खतम ही हो चुका है पता है मालिक वकान भी रोज चक्कर लगाता है किराए के लिए मैं अपने दुख में अपके और घर के परिशाने भी बूल गए अपने वह यह जो आए अरे वाँ, यह सारे के सारे तो मेरे कल रेशम गली चल करना खूप सारी शौपिंग करके आएंगे, ठीक है? कोई शौपिंग वापिंग नहीं होगी पहले पैसे कम पड़ रहे है कम पड़ है? किस काम में कम पड़ है? कराय का घर लेना है उसके एडवांस के लिए पैसे चाहिए हम पहले ही बहुत सारे पैसे उड़ा चुके हैं उड़ा चुके है? तुम्हारे जैवरात की मालियत कितनी होगी? सोचना हम उसे बेज देते है जी नहीं मैं अपना जेवर नहीं दूँगी आपको और क्या जरूरत है किराय का घर ढूने की? इतने बड़े अच्छे आली शान बंगले में रह रहे हैं हम सुकून से देखो सवेरा, यहां मजबूरी में रह रहे हैं मेरा बस चले तो मैं अभी और इसी वक यह घर छोड़कर चला जाओं क्यों? आखर ऐसा भी क्या हो गया? सवेरा, कुछ बातों भी तुम्हें बिलकुल भी अकल नहीं है तुम अकेल ही होती हो और वो पीछे से आ जाता है हां तो, उनका घर है भाई जब मर्जी आये यहां आएंगे उन्हें यहां आने के लिए हमसे इजाज़त थोड़ी चाहिए होगी कि इस वक्त आए और इस वक्त ना आए अपने इंतिजाम तो कर सकता हो ना मैं तो वो ही कर रहा हूँ तर लाओं तो अम्मी, मैं ज़रा पा रहा है कर चाहरी हूं मुझे कुछ काम है हाँ बेटा, जरूर से लिजा दिल भी पहल जाएगा तेरा दिल पहलने को अब रहा ही क्या है अरे नहीं बेटा, ऐसी बाते नहीं करते अभी तुने देखा ही क्या है अभी तो उम्म पढ़ी है तेरी मुझे के साथ बहुत खुबसूरत जिंदगी गुजारेगी तुरी अम्मी, आप प्लीज ये बातें करना छोड़ते सारे मर्दिक जैसे होते हैं फिया की तरह आयाश या फिर दोके बाज नहीं जाला काशिफ की वज़े से तु अपने शोहर से क्यों बदकुमान होती है अम्मी, जरूरी तो नहीं है कि जैसा हम सोचते हैं वैसे ही सब हो मुझे लगते हैं हमें किसी से भी उमीद नहीं लगानी चाहिए अलाओ आफ रस अलाओ आफ रस कितनी मुश्किल बना दी है काशिफ तुने हम सब की जिंदेगे अजरा तुम बहुत एंशन लेती हो अंधर आओ पहले अब सिर्फ बात करने के लिए यह और पर चरी साहूँग अरे बाबाद कर लेंगे तुमारी सारी बाते सुनुगी पहले हम कुछ खाएंगे अब नजीरा नजीरा जीरा जीरा अई नजीरा एकाम करो मेरे ना कमरे में दो चाय बिजवादो और क्या खाऊगी अच्छ में नहीं लूंगी मुझा पूट नहीं है अजाला तुम तो ना बहुत फॉर्मल ओरी हो आम पीज़ और कर दो हमारे तके अच्छ सुनो और मेरे कमरे से मेरे इंगेजमेंट की आलबब गुगा चले ठीके जी चले आजा तुम पिल्खुल कमफिटेबल हो पैटो या मेटो पैटो पैटो सॉरी मैं जानती हूँ कि मेरा कमरा बहुत गंदा हो रहा है मुझे थोड़ी अंदाज़द है कि तुम ऐसे आचाओगी अच्छ ये सारी बात चोड़ो मुझे चल्दी से बिताओ कि तुम्हारे इतना खुबसूरत चेहरे पर इतनी उल्जिन क्यों है वार्या तुम रजा को बहुत जादा चाहती हो ना वार्या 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 मैं उसे महबबत करती हूँ लेकिन तुम अच्छानक से रजा के बारे में क्यों पूछ रही हो तुम उसके बारे में कितना जानती हो पजाला, मुझे समझ में नहीं आरात तुम रेजा के बारे में इसना से सवाल क्यों करे रियों मुझसे? फारिह, अगर मैं तुमसे ये कहूँ, कि रेजा शादिश होता है, तुम क्या करोगा? वाट? ये ये खैसा मज़ा के हो जाला? मैं उस लड़की को जानती हूँ, जिससे रजा ने निकाह किया था, और फिर कभी पलटके नहीं देखा. कौन है वो लड़की? कौन है? तुम किसे जानती हूँ उसे? कहा रहती है, तुम मुझे लिखे से लोगी से विस्वाट! पार्या, ये बात तो सुन्छो, और तुम इस लड़की से मिलकर भी क्या करें? मैं निकाफ करूगी मैं उसे? मैं निकाफ करूगी मैं उसे? जाला, उसे मुझे केसे दोग़ा थीया? अभू इसे जाला, जाला, तुम मैं निका रहती है, वहाड में गई ये मंदमी ये रिष्टा! जूट की मुन्याद में कड़ा किया थो उसे ये संगोच! और मैंने उसे पहले दिल समझा दिया था! जूट और दोगे से मुझे नम्रते! नम्रते मुझे! नम्रते मुझे! हुचाला, तुम्हें कहस्ता है। वे उस लेड़की से अब ही जिए फार्ट मिलना चाहती हूँ! मुझे उसके पास लेखे चलो हुचाला, प्लीज लेखे चलो! हुचाला, तुम्हें क्यों रोड़ी हो? क्योंकि जिस पदमसीब लड़की से रजा नहीं निकाह किया था, वो सरफ और सरफ मैं है। पार्या, वो जिन में मांगनी पिसे इसलिए चली गई थी। क्योंकि मैंने रजा के साथ इंत्यास खाने को देख या, जिस इनसान से तुम महब्त करती हैं, जिसे तुम रजा कहती हैं, यही मेरे लिए मुहसेन है। उसका मुकमल नहीं मुहसेन रजा है, और मैं और तोBaby, हम दोनओ एक इनसान से महब्त करते हूं। था बड़ा दोगा, था बड़ा चूप, और मेरे घरवाले, इसन्ता हर्सा उसमें अंधा हित्तमात करते रहे, और इसनले में भागल बनाया? मैं उसे, उसके किये की सजाई दूगे में, तेखरा तु? मैं उसे नीए कात्यू मैं? तूगे में उसे, उसके किया की सजाई? अडरी, अपको सभालू. जिए सभालू आब को चालाए? जोड़ो, दोगा दिया, उस्थे मुझे पुझे पुझे, मेरी फीलिक्स को पुझे, उस्थे. मैं दोसी नडग्यों कि देना बेवकूप नहीं हूँ. मैं उसे नहीं बख्षोंगी. मैं उसे उसके किया किससा दरूर दल्वाओंगी. मुझे, मुझे, मुझे मुझे बताब क्यों किया उसने इता हो जाना? मेरी इताब से क्यों किया? मुझे माफ कर दो, पारू. मैं नहीं चाहती थी कि तिमने जो खाब देखी थी, वो इस तरह. मुझे जानने के बाद भी उससे रिष्टा रखना है, तो मुझे कोई अतरास नहीं है. मारा मतलब क्या हो जाला? तुम मुझे इतना गिरा पड़ा हुआ समझती हो, कि मैं एक शादी शुदा शक्स के साथ किसी भी किसम का रिष्टा रखना चाहूंगी? मेरा ख्याल है कि यह इस रिष्टे में तुम उसके साथ बंदी वी हो, तुम्हे उससे हर्गिस मूनी पेड़ना चाहिए. मैं तुम्हे असाब इसलिए नहीं बता रही कि मैं उससे अपना हग चाहती हूँ. अगर तुम इस शुदे से इंकार भी करतों, तब भी वो कोई और फार्या टोड़ के ले आएगा। अगर सच में हूँ इनसान इतना घटिया है, तो तुम भी उससे छोड़ दो ना? हम दोनों मिलके उससे छोड़ दो जोड़ दो. तुम भी प्लीज रजा समेथ पूरा सच किसी को उन्त बतानों. क्यों हो जाला? क्योंकि मैं नहीं चाहती हूँ कि मेरा कोई वे जस्पाती फैसला मेरी माँ परसल अंदाज हूँ. और खुदान खास्ता मैं उन्हें खोड़ू. उचाहला, तुम्हें मालूम है ना, तुम्हारी मर्यम खाला, वो इस दुनिया में नहीं रही? अचाहला, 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 शाब, सब ठालो बढ़तन और अभी धोगर रगदेना, अचाहला, सुभई सुभण नाचता, चहरे पर मस्वराड, बहुत खुशनदार आ रही अमा, लगता है कादिर आया था, खुश तो मैं बहुत हूँ बेटा, लेकिन कादिर के आने के वज़े से नहीं, तुम्हारे लिए रिष्टा तै हो जाने के वज़े से, अमा उजादा मिल गई किया? तौबा है, वो लड़की तो तुम्हारे दमाग पे न, लसूरे की तरह चिपक कर रह गई है, जान छोड़ तो उसकी बेटा, नहीं मिलने वाली वो तुम है, लेकिन अब जो लड़की मेने तुम्हारे लिए पसंद की है न, रोष्टी नाम है उसका, बहुत हसीन और जमील है, बिल्कुल चांद का टुकड़ा, नहीं चाहिए मा मुझे वो तुम्हारा चांद का टुकड़ा, मेरे लिए तो पूरा चांद है मेरी उचाला, बल्के, बल्के चौदवी का चांद है वो, रोष्णी, अपने पास रखवा मौस रोष्णी को, देखो बेटा, अब तु मुजयात्ती कर रहे हो मेरे साथ, क्यों मुझे मेरी तनहायों का शिकार करके मुझे मारना चाहते ह। एक तो मैं तुम्हारे ड्रामों से तंग आ गई, पहले तुम्हें हर दूसरी लड़ी की पसंद आ जाती थी, और अब एक ही परसूई अठक कर रह गई है, आगे बढ़ी नहीं रही? अब तुम्हें सुना नहीं, महबबत एक ही बार होती है, और वा तेजों कदीर को हो गई, अब अब इस दिल में ना, इस दिल में उजाला की सिवा को यह और आ नहीं सकता, बेटा, मैं रॉष्णी की घर वालों को क्या चवाब तुम्हारा मसला है, और अगर वो लोग ज्यादा तर्तर करें ना, तो उनको कह देना, एक बार में उजाला से शादी कर लो, फिर उसका बाद उनकी बेटी से भी कर दो, नहीं पास आएगा, नहीं सुनेगा मेरी बात, असमा, जाओ बाहर जाकर महमानों से कहदब, ये शादी आज ही होगे, अर्जुमन, मेरे मौसिन की दुलहन बनीगे, ये रिड जादीक डौका है, पुकताला मेरे मौसिन तर्मचों बनीगे की रचादी श्र करेंवार मेरे मौसिन झाल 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 कि कि अख जाल देखा जाए तो बुरा तुम दोनों के साथ हीुआ युआ लेकिन मैं जहां तक फारिय को समझ भाई उन तो बुझ जिल में बहर जाए लेकितंगे क्या सोच आब अजाला, मैंने क्या सोचना, का शम्मी ने मेरे नाम उसके नाम के साथ ना जोड़ा है, बच्छमन से इतनी बार उसका नाम उसका नाम के साथ सुने कि अपना अपने बिल को तुती भी मर्तबा संजालू हो नहीं मानता, उफ, ये आलम शॉप का देखा ना जाया, एक वो है कि अजसे खाति में लाते और तुम हो के उन्हें लगता है कि उन्हें रिष्टा हमदर्दी के लिए जोड़ा है, लेकिन मैं भी बखैर किसी वज़ा कि उन्हें रिष्टा तोड़ने नहीं दूगी हो जाला आखर तुम चाहती क्या हो तुम्हें रखना भी है और अपनी हक खीकत भी नहीं बतानी, मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है. इसलिए कि मुझे डिर्ड लगता है. मुझे डिर्ड लगता है कि मैं जो अर्जमान्त बंकर उनसे मिली हूँ, कहीं उसे भी ना खोड़ू.